नमस्कार दोस्तों, Indian Guruji यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है नरेंद्र और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ यूरी एस सेटेलाइट फाइंडर। ये बिल्कुल नया सेटेलाइट फाइंडर है जो पिछले Yuri S M triple nine से थोड़ा अच्छा है, क्योंकि वो थोड़ा महंगा पड़ता था, इस वजह से आप ख़रीद नहीं पाते थे, यूज़ नहीं कर पाते थे। तो उसकी जगह आप ये नया सेटेलाइट फाइंडर भी यूज़ कर सकते हैं जो कि है U U S F double nine. तो आज के इस वीडियो में मैं आप कम्प्लीटली आपको अनबॉक्स करके बताऊँगा और इसमें क्या क्या फीचर है उसकी जानकारी दूंगा। यूरी का नया satellite finder U S F double nine एक सिंपल पैकेट में आता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और मॉडल नंबर है डबल नाइन। इसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है nine five zero two one five zero megahertz होती है और पावर तेरह वोल्ट और अठारह वोल्ट डी सी ये सपोर्ट करता है। इस पर कंप्लीट जानकारी होती है कि कैसे आप इसे यूज़ करते हैं और how to connect, और ये सारी डिटेल्स आप यहाँ देखकर भी ट्राई कर सकते हैं। और वैसे तो मैं आपको कम्प्लीटली बताऊंगा कि कैसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं, पूरी जानकारी, और साथ में इसमें आपको मैनुअल भी मिलेगा कि इसे आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो आप जैसे सिंपली देख सकते हैं, बीच में सेटेलाइट फाइंडर लगेगा और जैसे जो रिसीवर पार्ट और एल एम बी पार्ट है उस पर आपको कनेक्टर्स कनेक्ट करने होंगे। स्पेसिफिकेशन जो दिए गए हैं, इनपुट फ्रिक्वेंसी है 950 से 2150 मेगाहर्ट्ज़ और इनपुट लेवल रेंज है sixty five D B M से और 25 डी बी एम तक, और सिंबल रेट एक से 45 एम एस पी एस और डिस्क्यूसी वन ज़ीरो और सपोर्टेड है। ऑपरेटिंग टेम्परेचर ज़ीरो सेंटीग्रेड से 40 सेंटीग्रेड तक ये ऑपरेट हो सकता है, तब तक अच्छे से चलेगा, उसके बाद में दिक्कत हो सकती है। और एफ टाइप कनेक्टर्स में कनेक्ट होता है, जैसा कि आपको पता है, इंडिपेंडेंट 75 ओम ये सपोर्ट करता है और डी सी तेरह वोल्ट और अट्ठारह वोल्ट से ये ऑपरेट हो पाएगा। और इसके फीचर क्या क्या है, कंप्लीट जानकारी इसमें यहाँ पे लिखी हुई है कि इसमें आप ट्रांसपोंडर को भी आप एडिट कर सकते हैं, सिंबल रेट एडिट कर सकते हैं, लॉक फ्रिक्वेंसी, ये सब सारी चीज़ें कर सकते हैं। और इनबिल्ट इसमें बर्जर दिया गया है जिससे आप ये पता कर सकते हैं कि कौन सा सेटेलाइट अभी ट्रैक हो रहा है। अब इसे ओपन करते हैं तो ओपन करने के कुछ सिंपल सा एक फाइंडर आपको मिल जाता है जिस पर एक बड़ी सारी डिस्प्ले है जिस पर कम्प्लीटली आप फ्रिक्वेंसी देख सकते हैं। ये यूज़र मैनुअल है जिसे आप देखकर जान सकते हैं कि इसे किस तरह से आप यूज़ कर पाएंगे और क्या-क्या ऑप्शन इसमें आते हैं। चाहे तो आप वीडियो देख के कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कम्प्लीटली अगर आप नया परचेज़ करते हैं और आप समझ नहीं पाते हैं तो मैनुअल में पूरी जानकारी जिसे देखकर आप इसे यूज़ कर पाएंगे। जब इस सेटेलाइट फाइंडर को अनबॉक्स करते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं कि सिंपल सेटेलाइट फाइंडर है, जैसे कि कांटे वाला फाइंडर आप पहले यूज़ कर सकते हो वैसा ही इसे मान सकते हैं, लेकिन इसमें अदर ऑप्शन दिए गए हैं कि ट्रांसपोंडर वगैरह इसमें चेक करने के लिए उपलब्ध हैं। अगर और अनबॉक्स करते हैं तो इसके अंदर आपको एक अडेप्टर मिलता है जिसकी सहायता से आप इसे यूज़ कर पाएंगे। और साथ ही मैं बता दूं इसमें अदर ऑप्शंस भी अवेलेबल है जिनसे आप बैटरी वगैरह भी लगा सकते हैं। तो ये एक सिंपल चार्जर वाला ऑप्शन है, यानी कि अडेप्टर ये लगाएंगे आप इसे रिसीवर ऑप्शन में, ये जो आप टाइप कनेक्टर है इसे रिसीवर ऑप्शन में लगा देंगे तो ये सेटेलाइट फाइंडर बिना बैटरी के डायरेक्टली करने यूज़ हो सकेगा। इसके अंदर कोई इनबिल्ट बैटरी नहीं है, इस वजह से इस तरह से अडेप्टर आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास में लाइट का ऑप्शन नहीं है, अगर आप कहीं पे हैं तो वहाँ पर आप अदर ऑप्शंस भी यूज़ कर सकते हैं जो भी इसमें अवेलेबल है। लेकिन सिंपली अगर आप कहीं सेटेलाइट फाइंडर ले जा रहे हैं और किसी सेटअप बॉक्स के लिए ही सेट करते हैं तो वहाँ पर नीचे सेटेलाइट फाइंडर में जो नीचे सेटअप बॉक्स का वायर जो आ रहा है उसी को आप लगा सकते हैं, तो वो भी अच्छे से आपका काम कर जाता है। ये दूसरा ऑप्शन है जिसमें एफ टाइप कनेक्टर है और बैटरी का ऑप्शन है, तो ये बैटरी जो 9 वोल्ट बैटरी होती है उसमें भी लगा सकते हैं। साथ ही ये जो सिंपल 1.5 वोल्ट की बैटरी आती है सिंपल वाली लीड सिंपल, उस बैटरी को भी लगाकर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पूरा कम्प्लीटली पार्ट यहाँ पे दिया गया है जिसमें आपको 10 बैटरी लगानी पड़ेगी, लेकिन ये थोड़ा महंगा हो जाता है। उसकी जगह से 9 वोल्ट की जो बैटरी होती है वो लगा सकते हैं। और सिंपली आप चार्जर का यूज़ करें या फिर सेटअप बॉक्स से आने वाले वायर को यूज़ करें तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। इस सेटेलाइट फाइंडर में आपको अप डाउन के बटन मिल जाते हैं, कंपास मिल जाता है और इसमें U S F double nine का यहाँ पर ब्रांडिंग लिखी हुई है और अदर ऑप्शन अप डाउन का और लेफ्ट राइट के बटन मिलते हैं, एग्जिट का बटन मिलता है और रिसीवर और सेटेलाइट का ऑप्शन मिलते हैं। रिसीवर में रिसीवर पार्ट आप लगाएंगे और सेटेलाइट में एल एम बी से आने वाला वायर आप लगाते हैं। बैक साइड में बर्जर दिया हुआ है और यह शायद में भी बैटरी का ऑप्शन है, इसे मैं ओपन करके बाद में यूज़ करके देखूंगा। ये बर्जर है, इसके नीचे डिटेल्स है, तो ये सब सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिलती है। तो नेक्स्ट टाइम इस वीडियो को मैं कम्प्लीटली यूज़ करके दिखाऊंगा कि कैसे इस सेटेलाइट फाइंडर को आप यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें।